WW2 start हुआ था 1939 सितंबर के महीने में। बट ये तो यहाँ पे तो लड़ाई शुरू हुई थी, बट इसके पहले अगर आप सोचो तो यूरोप में Hitler ने बहुत सारी जगहों पे ऑलरेडी धीरे धीरे ना उनको अटैक करके अपने में एनेक्स जर्मनी के साथ जोड़ना शुरू कर दिया था। तो पहले उसने ऑस्ट्रिया को एनेक्स किया, उसके बाद उसने चेकोस्लोवाकिया का सुडेटन लाइन वाला जो रीजन है उसको पहले एनेक्स किया, उसके बाद पूरे चेकोस्लोवाकिया पे उसने अटैक कर दिया था। तो 1939 के पहले ही ये सब शुरू हो गया था, बट फाइनली जो लड़ाई शुरू हुई थी वो पोलैंड के इन्वेजन के साथ शुरू हुई थी 1939 में, क्योंकि जब Hitler ने जर्मनी ने इन्वेड किया पोलैंड को तो तुरंत फ्रांस और ब्रिटेन ने वॉर डिक्लेयर कर दिया। तो जब लड़ाई शुरू हुई तो 1939 हुआ, 1940 हुआ, 1940 के एंड तक आते आते पूरे यूरोप पे जर्मनी और उनके एलाइज इटली और फिर सोवियत यूनियन, जो समय ऐसे ऑफिशियली एलाई नहीं थे जर्मनी के, बट उनके बीच में एक पैक्ट साइन होकर रखा था। तो इन तीनों कंट्रीज के बीच में ऑलमोस्ट पूरा यूरोप इन तीनों कंट्रीज ने कंट्रोल करके रखा था या हरा दिया था, राइट, या इनके साथी थे या उनको हरा चुके थे। अभी इन सारी कंट्रीज के बीच में एक कंट्री थी जो कभी लड़ाई में नहीं पड़ी और इंपॉर्टेंट जगह पे होने के बावजूद किसी ने भी उस पर हमला नहीं किया। आप लोग ऑलरेडी जानते हैं कि ये कौन सी कंट्री है। ये कंट्री है Switzerland. ना कभी इस पे अटैक हुआ, ना कभी इसने दूसरी कंट्री को इन्वेड किया, बट इतने इंपॉर्टेंट जगह होने के बावजूद भी कभी भी ये लोग प्रॉब्लम में पड़े ही नहीं और पूरी तरफ चारों तरफ यूरोप में हंगामा मचा के रखा था लोगों ने। बट Switzerland को पता नहीं लोगों को क्या प्यार था Switzerland से कि वो अपना सेफ रहा हमेशा। क्या ऐसा कर रहे थे Switzerland के लोग कि उन पे कभी भी Hitler का कहर नहीं बरपा, या फिर सोवियत यूनियन में स्टालिन ने कुछ नहीं किया, बाकी कंट्रीज ने उनको अकेले छोड़ के रखा। और एक्चुअली दूसरी बात कि क्या actually Switzerland completely second world war के दौरान कंप्लीटली आइसोलेटेड थे, क्या उन्होंने कुछ भी नहीं किया? इसके बारे में इस वीडियो में बात करेंगे। तो सबसे पहले हम शुरू करते हैं सेकंड क्वेश्चन से कि क्या एक्चुअली जर्मनी का या इटली का कोई प्लान नहीं था Switzerland को इन्वेड करने का? बिल्कुल प्लान था। Hitler ने स्टार्टिंग से ही ये कह के रखा था कि वो Switzerland की न्यूट्रलिटी को रिस्पेक्ट करेगा, यानी वो उन पे हमला नहीं करेगा। बहुत सालों पहले से बोल के रखा था। और उसके बाद उसने जब ऑस्ट्रिया, चेकोस्लोवाकिया, इन दोनों कंट्रीज को एनेक्स किया उस टाइम भी, और फिर पोलैंड के इन्वेजन के पहले भी उसने इस बात को कंफर्म किया कि मैं नहीं हमला करूंगा Switzerland के ऊपर। तो कहीं ना कहीं ये था कि हाँ शायद सही में he actually means it, he is not going to invade Switzerland. परंतु जब 1940 में जर्मनी ने इतना तेज अटैक किया, सरप्राइजिंग तरीके से फ्रांस पे थ्री थ्री फ्रंट्स पे अटैक किया फ्रांस के ऊपर, और फ्रांस को एक्चुअली उन्होंने हरा दिया 1940 में। उसके बाद फिर Hitler ने अपने जनरल्स को बोला, भाई चलो मेरे को दिखाओ कि तुम्हारा क्या प्लान है Switzerland को इन्वेड करने के लिए। तो एक्चुअली Hitler के मन में वो बात थी कि इन्वेड करना है, और उसके जनरल्स ने एक एक्चुअली प्लान बना के रखा था कि कैसे हम इनको इन्वेड करेंगे। तो इस Switzerland के इन्वेजन का जो प्लान था इसका नाम था operation tannenbaum, और ये जर्मनी और इटली के लोग मिलके इन्वेड करने वाले थे Switzerland को। तो जर्मन प्लान कुछ ऐसा था कि वो इस operation tannenbaum के लिए 20 से ज्यादा आर्मी के डिविजन्स को कमिट करेंगे। बाद में उन्होंने ये नंबर कम कर दिया था, पर उनका प्लान तो था। परंतु अल्टीमेटली ये जो ऑपरेशन उन्होंने प्लान किया था इसको कभी एग्जीक्यूट नहीं किया गया, कभी भी इन्वेड नहीं किया Switzerland को। क्यों था ऐसा? इसका एक्चुअल रीजन तो किसी को भी नहीं पता कि Hitler ने दरअसल क्यों इन्वेड नहीं किया, बट इसकी बहुत सारी थ्योरीज हैं। लग, बहुत लोग अटकलें लगाते हैं कि ये रीजन होगा, ये रीजन होगा। तो हम कुछ रीजंस के बारे में बात करते हैं। Reason number one, Switzerland had practised armed neutrality, यानी Switzerland ने कह के रखा था कि वो न्यूट्रल है, बट वो सिर्फ ऐसी न्यूट्रल नहीं थे कि हाँ हम कुछ नहीं कर रहे हैं बस हम न्यूट्रल हैं। उनके पास एक अच्छी आर्मी थी और एक वेल इक्विप्ड आर्मी थी। अगर आप नंबर्स की बात करें तो Switzerland के पास लगभग 4.3 लाख की एक्टिव कॉम्बैट सोल्जर्स थे उसके पास, और उसके अलावा 2.1 लाख रिजर्व ट्रूप्स थे, और उसमें से 12,000 वुमेन भी थी। तो एक अच्छी खासी साइजेबल आर्मी थी उनके पास। और Switzerland अगर देखा जाए तो बहुत बड़ी कंट्री नहीं है, बट उस हिसाब से एक अच्छी आर्मी थी। उसका रीजन ये है कि Switzerland में उस जमाने में एक कंपलसरी एक रूल था कि अगर आप 18 वर्ष से ऊपर हैं और आप you know अपनी पढ़ाई करते हो, कॉलेज जाते हो, तो उस, उस पूरे प्रोसेस में एक कंपलसरी चीज होती है कि आपको मिलिट्री सर्विस करनी है। और ये आज भी Switzerland में एक रूल है। मतलब अगर आप जाओ वहां पे तो आप देखोगे कि सब लोगों ने, जितने भी वहां पे लड़के हैं, उन्होंने मिलिट्री सर्विस की ही होती है। तो बहुत या तो मिलिट्री सर्विस की होगी या फिर उसका ऑल्टरनेट कुछ तो किया रहेगा। तो आप सोचिए कि कभी भी अगर उस कंट्री को कोई इन्वेड करता है, कभी भी कोई भी अटैक करता है, तो उनके पास जितने भी आदमी हैं वो उन्होंने कॉम्बैट का उन्होंने ट्रेनिंग किया है, उन्होंने आर्मी में एक एक्सपीरियंस लिया है, इस वजह से वो एज सोल्जर्स एक्ट कर सकते हैं। तो इसीलिए इस तरह से उनकी जो आर्मी है वो काफी बड़ी हो जाती है। और जब पोलैंड का इन्वेजन हुआ था उसी टाइम तीन दिन के अंदर Switzerland ने अपनी पूरी आर्मी को मोबिलाइज कर दिया था। तो वो न्यूट्रल कंट्री तो थे, बट उन्होंने ये सोच के रखा था कि हाँ भाई हम लोग के ऊपर भी इन्वेजन हो सकता है, तो उन्होंने उसके लिए तैयारियां करके रखी थी। तो ऐसा नहीं था कि आप जाओगे और एक, एकदम पीस ऑफ केक आराम से आप घुस जाओगे उसके अंदर, ऐसा बिल्कुल भी नहीं था। दूसरा रीजन ये था कि Switzerland में आल्प्स एक माउंटेन रेंज है, मतलब बहुत बड़े बड़े पहाड़ हैं, और अगर आपकी कंट्री में ऐसे नेचुरल ऑब्स्टेकल्स होते हैं तो किसी भी इन्वेडिंग आर्मी के लिए बहुत मुश्किल हो जाता है आपके ऊपर एक बड़ा असॉल्ट लॉन्च करना।
तो इसी वजह से जब Hitler ने देखा कि मुझे अगर इस कंट्री को इन्वेड करना है तो जैसे उसने फ्रांस को इन्वेड किया था, सोवियत यूनियन को इन्वेड किया था, मतलब सीधा सीधा प्लेन रास्ता, सीधे आप अंदर चले गए। ये ऐसा एक मास इन्वेजन करना आसान होता है जब आपके पास प्लेन रास्ता होता है। और यही प्रॉब्लम उसको हुई थी, सोवियत यूनियन को यही प्रॉब्लम हुई थी विंटर वॉर के दौरान जब उन्होंने फिनलैंड पे हमला किया था। उसके ऊपर एक अलग से मैंने वीडियो बनाया है, उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा। तो वहां पे सोवियत यूनियन को भी तकलीफ हुई थी कि कैसे फिनलैंड में मतलब मडी रास्ते हैं और बहुत जंगल हैं, तो ऐसी जगह पे इन्वेजन करना आसान नहीं होता है। यही प्रॉब्लम Switzerland में भी थी। वहां की ज्योग्राफी ऐसी थी कि Hitler और इटालियन लोग ये बात जानते थे कि आसानी से आप इन्वेजन नहीं कर पाओगे। रीजन नंबर थ्री, जब भी आप किसी कंट्री को इन्वेड करते हो तो आपका मन में कोई बहुत एक स्पेसिफिक पर्पस होता है कि आपका कोई बहुत बड़ा एक काम साबित होगा उस कंट्री को इन्वेड करने से, कुछ बहुत बड़ा फायदा होगा आपको। अब Switzerland के केस में क्या बात थी कि ये कंट्री नेचुरल रिसोर्सेज इसके पास बहुत नहीं थे, बहुत मिनरल्स नहीं थे, और सबसे इंपॉर्टेंट चीज इनके पास कोई ऑयल रिजर्व्स नहीं थे। मतलब जो जो मेन चीज है जिसकी वजह से Hitler लोगों को इन्वेड कर रहा था, कभी कभी टेरिटोरियल गेन की वजह से कोई खास बेनिफिट नजर नहीं आ रहा था Switzerland को इन्वेड करने के लिए। हालांकि Switzerland के पास बहुत पैसा था, बट नेचुरल रिसोर्सेज वाला कोई बहुत अच्छा सीन नहीं था वहां पे। इस वजह से भी अगर आप इतना मतलब इन्वेजन लॉन्च कर रहे हो, इतने पहाड़ों से, इतने मुश्किल से ऑब्स्टेकल से गुजरते हुए आप उस कंट्री में पहुंच रहे हो, तो आपको उसके बदले में बहुत कुछ मिलना चाहिए, और ऐसा कुछ Switzerland में उस समय नहीं था। Reason number four, Nazi Germany ने Switzerland के साथ अपने ट्रेड लिंक्स बना के रखे थे, यानी कि लगातार उनके साथ व्यापार हो रहा था। और जब ये लड़ाई शुरू हो गई, जब सेकेंड world war officially Europe में पूरा फैल गया, तब ये बहुत जरूरी था नाजी जर्मनी के लिए कि Switzerland के साथ उनका ये जो ट्रेड है ये बरकरार रहे, क्योंकि जो आप इतना लड़ाई कर रहे हो, कोई भी आप बड़े स्केल पे एक्टिविटी करते हो, स्पेशली इतना बड़ा वॉर हो रहा है जहां पे आपके सोल्जर्स कहां कहां गए हुए हैं दूर दूर तक, और आपको इतना इक्विपमेंट चाहिए, इतना आपको असला चाहिए, तो इस सब के लिए लगता है पैसा। और पैसा सिर्फ तभी आएगा जब आपका व्यापार जो है, जो बिजनेस है, ट्रेड आपका लगातार चल रहा है। तो जब पूरा यूरोप में तहस नहस होकर रखा है, इंफ्रास्ट्रक्चर टूट फूट के रखा है, तो आपको कहीं तो चाहिए कि आपको कहीं से पैसा आता रहे। वो कंट्री थी Switzerland. क्योंकि Switzerland एक सेफ जगह थी, वहां पे किसी ने हमला नहीं किया था, तो Switzerland भी वह चाहते थे कि यार हमको अपने आप को बचा के रखना है, तो वो जानते थे कि हमको अपना ट्रेड बरकरार रखना है। इसी वजह से जब उन्होंने देखा कि जर्मनी इतनी तेजी से आसपास के रीजन्स को अटैक करके कैप्चर कर रही है, तो Switzerland भी ये लोग कर रहे थे कि बहुत सारे कंसेशंस दे रहे थे उनको, बहुत रियायत दे रहे थे जर्मनी को कि हाँ भाई तुम, हम तुमसे ट्रेड बरकरार रखेंगे, बट तुम हमको इन्वेड मत करना। तो उस तरह से एक्चुअली जर्मनी का फायदा हो रहा था Switzerland को इन्वेड ना करने से। रीजन नंबर फाइव जो एक्चुअली बहुत कंट्रोवर्शियल रीजन है और इस पे बहुत रूमर्स भी हैं कि इतना जो गोल्ड इकट्ठा किया था नाजी जर्मनी की एडमिनिस्ट्रेशन ने और इतने जूस को उन्होंने जो परसिक्यूट किया था, उनको वो कॉन्सेंट्रेशन कैंप में भेज रहे थे तो उनसे जो वो उनकी बिलोंगिंग जो लेते थे, उनका सोना ये सब जो भी इकट्ठा करते थे, ये सारा सोना बहुत भारी मात्रा में वो भेजते थे स्टोर करने के लिए Switzerland के बैंक्स में। इसीलिए वो वहाँ से कंसेप्ट शुरू हुआ स्विस बैंक्स का कि सारा जो बेसिकली टेंटेड पैसा है, जो you know ऐसी ऐसी संपत्ति है जिसपे बहुत एक you know cursed संपत्ति है, वो सारी संपत्ति Switzerland में सेव की जा रही थी। और इस वजह से भी ये बात जानता था Hitler कि उसका बहुत, जर्मनी का बहुत पैसा और जो उन्होंने मतलब गलत तरीके से उन्होंने अक्वायर किया है, वो उन्होंने स्टोर करके रखा था Switzerland के बैंक्स में और वो एक उनके लिए एक बैकअप था कि वो तो उनको चाहिए ही चाहिए तो उनको इन्वेड करने से कोई भी फ़ायदा नहीं होता। जब पूरे यूरोप में हंगामा मचा हुआ था, सारी कंट्रीज़ की करेंसीज ऊपर नीचे हो रही थी तो Switzerland का जो फ्रैंक है, वो एक स्टेबल करेंसी बना हुआ था और इस वजह से भी ये ज़रूरी था आसपास के देशों के लिए कि वो करेंसी बराबर स्टेबल रहे और उस करेंसी को वो यूज़ कर सके। तो कुल मिला के Switzerland एक Neutral कंट्री था, वो वॉर में ऑफिशियली पार्टिसिपेट नहीं कर रहे थे, पर जैसे मैंने आपको पहले बताया कि उन्होंने अपनी मिलिट्री को मोबिलाइज किया था शुरू में और आल्प्स के रीजन में उन्होंने एकदम से, एकदम स्कैटर करके रखा था ताकि अगर कभी हमला हो तो वो डिफेंड कर सके। और दूसरा एक एक और बात थी कि Neutral होने के बावजूद भी उनकी ज़मीन की जो आ, वो होती है ना सोवरेनिटी मतलब आपके देश में जो आपका ज़मीन है आपका एयर स्पेस है उसको कोई यूज़ नहीं कर सकता। उस चीज़ को वायलेट किया गया था। जब जर्मनी ने फ्रांस के ऊपर हमला किया था तो लगभग 200 बार ऐसा हुआ था कि Switzerland का एयर स्पेस वायलेट हुआ था। मतलब जो लुफ्टवाफे के प्लेन्स जा रहे हैं वो Switzerland के एयर स्पेस से होकर गुजर रहे थे और इस बात से आपत्ति प्रकट की थी Switzerland की आप हमारा एयर स्पेस यूज़ नहीं कर सकते किसी दूसरी कंट्री पे हमला करने के लिए क्योंकि हम लोग Neutral हैं। तो ऐसा हुआ था और वैसे ही एलाइड साइड की तरफ़ से भी हुआ था कि उन्होंने काफ़ी बार इन्वेड किया था उनका एयर स्पेस तो शुरू शुरू में तो क्या ये लोग क्या करते थे ना Switzerland के लोग कि ये जो जितने भी उनका एयर स्पेस वायलेट कर रहे थे उनके पायलट्स को लोग पकड़ लेते थे और अपने पास कैप्चर करके रखते थे। और बाद में तो 1943-44 तक तो ये हालत हो गई थी कि these people Switzerland के जो नीचे जो डिफेंडर्स थे उन्होंने शूट करना शुरू कर दिया था। जो भी एयरक्राफ्ट अगर आया इनके एयर स्पेस में तो उन्होंने शूट करना शुरू कर दिया। एक बार तो ऐसा भी हुआ था 1942 में अक्टूबर के महीने में जब एक अमेरिकन बॉम्बर ने Switzerland का एयर स्पेस वायलेट कर दिया था और वहाँ पे बॉम्ब गिरा दिए थे। तो उन्होंने उस प्लेन को शूट कर दिया और उसमें सिर्फ़ तीन क्रू बचे थे, बाकी सब लोग मर गए थे। तो इस प्रकार पूरे वॉर के दौरान दोनों sides, axial side, allied side, दोनों साइड बोल रही थी Switzerland को कि दूसरी साइड के साथ व्यापार ना करो, उनकी हेल्प मत करो। बट Switzerland लगातार नाजी जर्मनी की मदद कर रही थी, उनका सोना स्टोर कर रही थी और बेसिकली ट्रेड उन्होंने बरकरार रखा था। और ऐसे ही करते करते वहाँ से शुरुआत हुई Switzerland की। और एक्चुअली इससे पहले से भी Switzerland काफी एक, एक इकोनॉमिकली अच्छा कंट्री था, बट वो सेकेंड वर्ल्ड वॉर एक बहुत बड़ा कंट्रीब्यूटिंग फैक्टर था कि Switzerland के पास इतनी संपत्ति, इतनी धन दौलत इसी वजह से आई क्योंकि इतना पैसा उनके पास आ रहा था सेकेंड वर्ल्ड वॉर में। और आज की तारीख में भी अगर आप देखें तो Switzerland is one of those countries जहां पे अनएम्प्लॉयमेंट बहुत ही कम है, वहां पे बेरोजगारी का दर बहुत कम है क्योंकि बहुत पैसा है उस कंट्री के पास। और एक ऐसी भी एक रूमर है, उसमें कितनी सच्चाई है वो तो पता नहीं, बट ये भी है कि Switzerland से जब जब वॉर सब खत्म हो गया और Switzerland से जर्मनी ने पैसा वापस मांगा तो Switzerland ने उसका बहुत ही कम हिस्सा दिया था, क्योंकि again it was all tainted money. ये सारा पैसा ऐसा तो था नहीं कि आपने मतलब बहुत सही तरह से एक्वायर किया था। अगर वो आपने लूट के एक्वायर किया तो उस पैसे को आप वापस नहीं दोगे तो सामने वाले इंसान भी कुछ कह नहीं सकता। तो इस वजह से भी Switzerland के पास काफी पैसा रह गया और आज भी Switzerland दुनिया की one of the like most stable economies में से एक है। इस वजह से Switzerland का ये जो सेकेंड वर्ल्ड वॉर में जो पूरा अप्रोच था उसको बहुत लोग उसकी निंदा करते हैं कि उन्होंने इतना वॉर डिस्ट्रक्शन, इतनी लोगों की जानें जा रही थी, तो इस सारी चीज का फायदा हो रहा था Switzerland को। इस बात की बहुत निंदा की जाती है Switzerland के लिए। बट दूसरी तरफ यह भी कहा जाता है कि अगर Switzerland की जगह पे आप होते, यानी आप एक ऐसी पोजीशन में हैं जहां पे आप घिरे हुए हैं चारों तरफ से दुश्मनों से और हर तरफ लड़ाई हो रही है और आप बचे हुए हैं, तो क्या आप अपने जितने भी आपके पास रिसोर्सेस मौजूद हैं, आपके पास क्या है, आपके पास आप ये ऑफर कर रहे हो कि मैं आपका पैसा सेव करूंगा आपके लिए, तो क्या अगर ऐसा करने से आप अपनी कंट्री को वॉर से बचा सकते हो, डिस्ट्रक्शन से बचा सकते हो, तो क्या आप वो नहीं करोगे? तो इस वजह से ना Switzerland का ये जो पूरा सिचुएशन है ये दो तरफ बट के रह जाता है कि कहना तो आसान है कि उनको ऐसा, उन्होंने वॉर प्रॉफिटियरिंग की इतने लोगों का पैसा सब दबा के रखा, बट क्या कोई और वो काम नहीं करता कि क्या वो ऐसा कहता कि नहीं तुम मेरे पे हमला कर दो बट मैं तुम्हारा पैसा नहीं लूंगा। बट ये भी बात है कि बहुत सारा पैसा जो Switzerland के पास था वो ऐसा पैसा था जो लूट के इकट्ठा किया गया था और उस पैसे से ऑब्वियसली Switzerland की इकोनॉमी मजबूत हुई। तो ये बात हो जाती है कि आपने एक बहुत बड़ी बिल्डिंग बना ली बट नीचे कब्रिस्तान था। तो इन दोनों साइड्स की वजह से Switzerland का ये जो ये जो पूरा परसेप्शन बना सेकेंड वर्ल्ड वॉर में, ये दो तरफ, दो खेमों में बटा हुआ है। तो इसके बारे में आप क्या सोचते हैं, क्या जो Switzerland ने किया ये क्या सही था, या क्या इस तरह से पैसे को स्टोर करना, उनकी मदद करना नाजी जर्मनी की, क्या ये गलत था? अपने विचार मुझे कमेंट्स में जरूर बताना, और अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा।